Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. The greatest number that will divide 1375 and 4935 exactly is option A 5, option B 1375, option C 15, option D 4935. यहाँ पे देखिए ग्रेटेस्ट नंबर बताना है आपको जो आपका डिवाइड कर रहा हो 1375 एंड 4935 को एग्जैक्टली। दैट इज़ यहाँ पे ग्रेटेस्ट नंबर की बात हो रही तो यहाँ पे आप क्या फाइंड करेंगे, एच सी एफ फाइंड करेंगे। तो नंबर है आपके यहाँ पे 1375 एंड नेक्स्ट नंबर है आपका 4935। अब देखिए यहाँ पे इनका क्या करेंगे हम, एच सी एफ फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले इनके फैक्टर कर लेते हैं 1375 ये आपका है, तो यहाँ पे हम इसको 5 से डिवाइड कराएंगे, देन ये आपका आ जाएगा 2 एंड ये आपका हो जाएगा यहाँ पे 2 एंड फिर आपका यहाँ पे आएगा 7 एंड नेक्स्ट ये आपका आ जाएगा 5। फिर आप यहाँ पे इसको 5 से अगेन डिवाइड कराएंगे, देन ये आपका आ जाएगा यहाँ पे 5 एंड ये आपका आ जाएगा 5। फिर आप इसको 5 से डिवाइड कराएंगे, देन ये आपका 11 आ जाएगा एंड लास्ट में 11 से डिवाइड कराएंगे तो 1 आ जाएगा। इसी तरह आपका यहाँ पे 4935 है तो इसको 5 से डिवाइड कराएंगे, देन ये आपका आ जाएगा यहाँ पे 9 एंड ये आपका हो जाएगा 8 एंड ये आपका हो जाएगा 7। फिर आप इसको 3 से डिवाइड कराएंगे, यहाँ पे 3 से डिवाइड करने पे आपका देखिए आ जाएगा 3 एंड यहाँ पे आएगा आपका आएगा 2 एंड ये आपका हो जाएगा 9। नेक्स्ट ये आपका 7 से डिवाइड होगा, देन ये आपका आ जाएगा 4 7 एंड लास्ट में आपका 4 7 को हम क्या करेंगे यहाँ पे 4 7 से डिवाइड करा देंगे क्योंकि हमारा ये प्राइम नंबर है, तो इसको भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये 1 हो जाएगा। सो यहाँ पे देखिए फैक्टर आपके आ जाएंगे 1375 के फैक्टर आपके हो जाएंगे 5 into five into five into eleven and यहाँ पे आपके फैक्टर हो जाएंगे 4935 के फैक्टर आपके हो जाएंगे 5 into three into seven into four seven, ये आपके हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे एच सी एफ आपको फाइंड करना है, तो एच सी एफ देखिए यहाँ पे 5 कॉमन है बोथ में, तो आपका ये 5 आ जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे कोई नंबर कॉमन नहीं है, सो यहाँ पे आपका एच सी एफ 5 हो जाएगा। हैंस यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा, hence 5 is the greater number that will divide 1375 and 4935 exactly. And इसके अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। I hope you understood the explanation. Thankyou.